हेलो व्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल गार्टनिंग हैकिंग्स आज हम देखेंगे कि किस तरीके से एक Ficus के प्लांट में ठ्रिप्स का अटेक किस तरीके से हम उससे डील करें और ठ्रिप्स को पूरी तरीके से कैसे हम को अटाना है आप इसमें देख सकते हैं कि ये प्लांट में कुछ पत्या मुड़ी हुई है और अगर इन पत्यों को अगर अपन खोल के देखेंगे तो फिर आपको इसके अंदर थ्रिप्स का पूरा का पूरा जुन्ड नजर आएगा ये देखिए ये मैं आपको पत्या खोल के बता रहा हूँ इसमें तो नहीं है अभी दूसरी पत्या खोल के बता रहा हूँ क्योंकि मैंने इसके अंदर ट्रीट्मेंट स्टार्ट कर दिया है दोस्तो तो इसमें काफी अच्छा effect आ रहा है और इस वज़े से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि ये information आपको भी बता देखिए ये रह थ्रिप्स और गोर से देखाऊंगा मैं आपको दोस्तो इस वीडियो में आप जान सकेंगे कि ये खतरनाक पेस्ट थ्रिप्स से आप अपने फाइकस प्लांट को किस तरीके से बचा सकते हैं और अगर दोस्तो मेरे चैनल में अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल दोस्तो थ्रिप्स ऐसा इंसेक्ट है कि आपको आपकी गाडनिंग लाइफ के अंदर इससे रूबरू होना ही पड़ेगा यह एक बहुत ही खतरनाक पैस्ट है जो आपके प्लांट की पत्यों में जो की जादा तर ग्रोइंग पत्या होती है उसमें छुप जाता है और यह sexually reproduce कर लेता है अपने आपको मतलब अगर आपको एक दो quantity नजर आती है तो तो रातो रात यह अपनी quantity को बढ़ा लेता है गोर से अगर आप देखेंगे तो यह मेरी पत्या मुर्जा गई है यह जब आपका पैस्ट काम करने लग जाएगा तो यह मुर्जा जाएंगे जो thrips होते है यह मुर्जा जाएंगे खतम हो जाएंगे और जिसे इसको फूक मारी मेने तो देखेंगे यह हवा में उड़ गए अगर यह जिन्दा रहते तो यह पत्यों से चिपके हुए रहते दोस्तों यह thrips की cycle पूरी एक पत्ती में लिकाल देता है अब यह देखें मैं आपको zoom in करके बताता हूँ यह पत्ती के उपर कितना heavy attack हुआ है यह brown brown spots जो आपको नजर आ रहे हैं यह पत्ती को चूस लिया है इन्होंने यह thrips अंदर इसके अंदर जम्य हुए हैं अब यह देखें दूसरी पत्ती को मैं अगर खोलता हूँ तो इसके अंदर यह देखें यह इसने thrips ने अंडे भी दिये हैं और दवाई के असर होने की वज़े से इनकी quantity कम हो गई है यह अभी मैं दूसरे में दिखाना चाहता हूँ कि जहाँ thrips आपको clearly दिखें देखें यह दवाई का treatment बहुत अच्छे से हो रहा है जिसकी वज़े से यह thrips मर रहे हैं और यह मर के कोने में आ जाते हैं और पत्तिया आपको फेलने आपको फिर खोलने ल सided अख गई है यह पतली जोटी सी पती है जो नई पती है इसके अपर thrips में है अटेक किया था और आभ यह खतम हो गया तो फृर यह पति डी शेप हो गही है मंगर यह खुल गई है yeah देखी यह चूसनेे के इनके निशान है ये पत्तों के उपर पत्तों का रस चूसने वाले थ्रिप्स कहलाते है ये देखे ये सब इसके निशान है ये सब इसके निशाने चूसने के निशान है आपको ये दिखेंगे तो आये देख लेते किस तरीके से इनसे डील करते हैं सबसे पहले तो आप अपने पोदे को अच्छी तरीके से पानी से धोलें First step अप्का ये है कि इसको बहुत अच्छी तरीके से पानी से वाश कर लें कि ताकि जो excess thrips हैं वो नीचे गिर जाएं इस तरीके से आपने पूरी तरीके से पानी से पोदे को धोना है अगर आपके पोदों में थ्रिप्स की जस्ट स्टार्टिंग ही हो रही है तो सबसे अच्छा ये है कि नीम उइल एक लीटर में 10 ml का नीम उइल लें और उससे नीम उइल से इस्प्रे कर रहे हैं और प्लांट को ज्यादा डेमेज भी नहीं करेगा बट अगर त्रिप्स बहुत ज्यादा हो जाते हैं तो फिर उसको आपको ट्रीटमेंट देना पड़ेगा और प्रॉपर ट्रीटमेंट साइकल चलाना पड़ेगी ये देखिए आपको दो पेस्टिसाइड यूज करना है दो पेस्टिसाइड के कॉंबिनेशन को यूज करना है पहला तो है ये फिपरोनिल फिपरोनिल ये केमिकल कमपाउंट है जो मैं इसके अंदर यूज करूँगा ये दोस्तों बहुत ही लाबदायक है और सिर्फ फाइकस ही नहीं आप अपने जो टमाटर या फिर आलू या तो फिर किसी भी प्लांट के अंदर भिंडी के अंदर इसका यूज कर सकते हैं जहां पे थ्रिप्ट्स हो दूसरा है इमीडा क्लोरोपिड ये इमीडा क्लोरोप भी बहुत अच्छा पेस्टिसाइड है जो 2 ml पर लीटर में यूज करना है आपको पहले आप फिप्रोनिल का इस्प्रे करेंगे अपने प्लांट के उपर पूरी तरीके से आप प्लांट के उपर इस्प्रे करेंगे अच्छी तरीके से इस्प्रे करेंगे और उसके बाद चार-पांच दिन के बाद आपको इमिडा क्लोरोपिड 2 ml पर लीटर लेना है ये दोनो पैस्टिसाइड जो है ये सिस्टमेक पैस्टिसाइड है आप ये देखेंगे कि ये कितना अच्छा रिजल्ट देते हैं इसके अंदर मैंने आपको सिर्फ शो के लिए आपको दोबारा से डेमो करके दिखाना चाहा रहा हूँ बट आपको इस तरीके से इस्प्रे करना है और जो छोटी पत्या है उसके उपर भी आपको पूरी तरीके से नहला देना है इस तरीके से आप जैसे ही इमीडर क्लोरोपिट आप यूस करेंगे उसके 10 दिन के बाद आप ये दोनों दवाईयों को 1-1 ml पर लिटर आप मिक्स करके दोबारा से स्प्रे करेंगे 5-5 दिन के डूरेशन में आपको दोबारा से स्प्रे करना है आपको रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगिये हो तो लाइक करेंगा शेर करेंगा और प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल थैंक्स पर वाचिंग